Ibn Battuta पहन के जूता निकल पड़े तूफान में, थोड़ी हवा नाक में घुस गई, थोड़ी घुस गई कान में। कभी नाक को कभी कान को मलते Ibn Battuta, इसी बीच में निकल पड़ा उनके पैरों का जूता। उड़ते उड़ते उनका जूता पहुंच गया जापान में, Ibn Battuta खड़े रह गए मोची की दुकान में। यह कविता सर्वेश्वर दयाल सक्सेना द्वारा लिखी गई थी। Hello everyone, welcome to the thirteenth episode of a story a week. मेरा नाम है Akshaya Kapoor. आज के एपिसोड में मैं बात करने वाला हूं Ibn Battuta की। Ibn Battuta का नाम हम सब ने सुना है। कुछ लोगों ने इनका नाम इश्किया फिल्म के गाने में सुना है। Ibn Battuta के नाम में आज दुबई में एक प्रसिद्ध मॉल भी है। तो आखिर कौन थे Ibn Battuta, क्यों वो इतने प्रसिद्ध हुए और हमारे देश से उनका क्या नाता है? Ibn Battuta विश्व इतिहास के वो एक्सप्लोरर हैं जिन्होंने सबसे ज़्यादा दूरी तय की थी। As a traveller explorer Ibn Battuta ने एक लाख सत्रह हज़ार किलोमीटर यानी कि बहत्तर हज़ार माइल्स ट्रैवल किया था। ये अपनी यात्राओं में साठ अलग अलग राजाओं से मिले थे। Ibn Battuta एक अफ्रीकी डिसेंट के इस्लामिक एक्सप्लोरर थे। इनका जन्म 24 फरवरी 1304 में मोरक्को देश के टेंजियर शहर में हुआ था। ये टेंजियर की एक इस्लामिक लीगल स्कॉलर्स यानी कि काजी के परिवार में पैदा हुए थे। इन्होंने खुद भी काजी की पढ़ाई की थी। ये मक्का और मदीना जाकर उच्च शिक्षा ग्रहण करना चाहते थे, बड़े काजी बनना चाहते थे और हज करना चाहते थे। ये 21 साल की उम्र में अपने घर से निकल गए थे मक्का के लिए, अकेले घोड़े पे। मक्का का ये रास्ता सहारा रेगिस्तान से होकर गुजरता था और रास्ते में इनकी तबीयत बेहद ख़राब हो गई और ये गिर गए। परंतु ये अपने सफ़र को लेकर इतने अडिग थे कि इन्होंने अपने आप को अपने घोड़े से रस्सी के साथ बांध लिया और बचा हुआ सफ़र तय किया। मक्का पहुंच के इन्होंने हज किया और काजी की पढ़ाई की। मक्का में किसी ने इन्हें बता दिया था कि दिल्ली सुल्तान के पास बहुत शोहरत है और वो इस्लाम के स्कॉलर्स ढूंढ रहे हैं। ये मक्का से सीरिया होते हुए तुर्की गए, क्योंकि तुर्की से एक कारवां चलता था भारत के लिए। तुर्की से फिर उस समय ये मंगोल राज्यों से होते हुए Ibn Battuta भारत पहुंचे। उस समय दिल्ली में तुगलक राजवंश का राज्य था और सुल्तान था मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद तुगलक उस समय के इस्लामी देशों में सबसे अमीर सुल्तान था। मोहम्मद बिन तुगलक वो ही सुल्तान है जिसे थोड़ा संकी या पागल कहा गया है इनके फैसलों की वजह से। राजधानी दिल्ली को हटाकर दौलताबाद राजधानी बना देना, फिर पूरी दिल्ली की जनता को दौलताबाद ले जाना, फिर कुछ साल बाद वापस राजधानी दिल्ली को बनाना। इनका टोकन करेंसी का फैसला भी कुछ ऐसा ही विचित्र और मूर्खतापूर्ण था।
Ibn Battuta ने भारत में प्रवेश पेशावर के पास से किया और फिर राजपूती राज्यों से होते हुए ये दिल्ली पहुँचे। इन्होंने उस समय के हांसी शहर के लिए लिखा था कि ये विश्व के सबसे सुंदर शहरों में से एक है। ये शहर बहुत सुंदर बना है और काफ़ी पॉपुलेटेड भी है। इसके चारों ओर किले की बड़ी ताकतवर दीवार है और यहाँ का राजा तारा है। एक मज़ेदार बात यह है कि Ibn Battuta ने उस समय सिंध प्रांत में सिंधु नदी के करीब एक इंडियन राइनोसोरस यानी कि गेंडा देखा था। इसका मतलब यह है कि उस समय तक गेंडा दक्षिणी भारत में लुप्त नहीं हुआ था। Ibn Battuta जब मोहम्मद बिन तुगलक के पास पहुंचे तो सुल्तान उनसे मिलकर बहुत खुश हुआ और उन्हें पूरे साम्राज्य का काजी बनाने लगा। मगर बतूता घबरा गए। बतूता ने सुल्तान से कहा कि वो अभी इस मुल्क में नए आए हैं और इस मुल्क के तौर तरीके नहीं जानते, इसलिए थोड़ा कम जिम्मेदारी का पद से शुरुआत की जाए। सुल्तान ने उनकी बात मानी और उन्हें दिल्ली का काजी बनाया गया। Ibn Battuta लिखते हैं कि वो खुद सुल्तान के संग की सोच से परेशान थे। सुल्तान कभी तो बतूता से इतने खुश हो जाते थे कि उनको पैसों से भर देते थे और कभी उनसे इतना नाराज़ हो जाते थे कि उन्हें गद्दार समझने लगते थे। कुछ समय में ही बतूता का मन इस शान और शौकत से भर गया था और वो वापस जाना चाहते थे। 1341 में जाकर फिर उन्हें एक मौका मिला जब उन्हें सुल्तान का एम्बेसडर बनके चाइना जाने का मौका मिल रहा था। उन्हें समुद्र के रास्ते चाइना जाना था, मगर जब वो कैलीकट पहुंचे तब वहां एक तूफान ने उनका शिप तोड़ दिया। बतूता कैलीकट में ही फंस गए। वो वापस खाली हाथ संकी सुल्तान के पास जा नहीं सकते थे और आगे जाने का उनके पास अब कोई दूसरा साधन नहीं था। तो कुछ समय कैलीकट में ही गुजारने के बाद बतूता मालदीव्स चले गए। मालदीव्स उस समय एक ऐसा द्वीप राज्य था जो कि कुछ ही साल पहले बुद्धिस्ट राज्य से इस्लामी राज्य हुआ था और मालदीव्स के राजा को एक अच्छे काजी की ज़रूरत थी। बतूता को राज्य का काजी बनाया गया और बेशुमार दौलत दी गई। उन्हें दास दिए गए, शाही घरानों में उनकी शादी कराई गई। लेकिन बतूता एक सख्त और कट्टर काजी थे। उन्होंने राज्य में सख्त इस्लामी नियम लगाए, जैसे कि अगर कोई शुक्रवार के दिन नमाज नहीं पढ़ता है तो उसे कोड़े मारे जाएं, चोर के हाथ काटे जाएं, औरतों को पूरे कपड़े और नकाब पहनना ज़रूरी कर दिया था। ये सब वहाँ के लोगों के लिए नया था, क्योंकि एक ट्रॉपिकल द्वीप राष्ट्र होने के नाते मालदीव्स की वेशभूषा और सोच काफ़ी लिबरल थी। वहाँ के लोग इस कट्टर कानूनों से खफा थे और इसी के चलते बतूता ने रिज़ाइन कर दिया। सच ये है कि अगर बतूता रिज़ाइन नहीं करते तो उन्हें हटा दिया जाता। हटने के बाद वे फिर निकल गए Sri Lanka, Bangladesh, Malaysia, Indonesia, Vietnam होते हुए चाइना की ओर।
Battuta ने मालदीव्स में चार शादियां की थी और अपने पूरे ट्रैवल्स में 20 से 25 शादियां की थी। वो हर जगह शादी करते थे और जाते समय तलाक देते हुए आगे चले जाते थे। उस समय के मर्चेंट और कारवां वाले इस्लामिक कल्चर में शायद ये आम बात थी। 24 साल बाद जब बतूता अपने वतन लौटे तब मोरक्को के राजा ने इन्हें अपनी सारी ट्रेवल्स की कहानी इब्न जुआजी को बताने का हुक्म दिया और इब्न जुआजी ने इन ट्रेवल्स को एक किताब में लिख दिया जिसका नाम है a masterpiece to those who contemplate the wonders of cities and the marvels of travelling, जिसे शॉर्ट में द ट्रेवल्स या रिहला भी कहा जाता है। इन सभी ट्रिप्स की कहानी तो मैं आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि अगर सारी कहानी बताने लगा तो एक घंटे से ऊपर की वीडियो हो जाएगी। आप इनकी कहानी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए वीडियो पर देख सकते हैं। काफ़ी मज़ेदार कहानियाँ हैं इनके ट्रैवल्स की। इनके बारे में एक और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि भारत के सुप्रसिद्ध खजुराहो मंदिर का इतिहास का सबसे पहला विवरण इनकी किताब रिहला में ही मिलता है। इन्होंने अपनी सारी ट्रिप्स की डिटेल रिहला में लिखी थी, मगर आज के स्कॉलर्स रिहला को पूरी तरह सच नहीं मानते। स्कॉलर्स मानते हैं कि उन्होंने कुछ तो दूसरे ट्रैवलर्स की किताब से उठाए हैं और कुछ जगह उनके क्लेम भी सच साबित नहीं हुए। विकीपीडिया पे इस कंट्रोवर्सी की डिटेल आप पढ़ सकते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। इसी बात के साथ मैं अपना एपिसोड ख़त्म करता हूँ और फिर से अगले एपिसोड में मिलता हूँ एक नई मज़ेदार कहानी के साथ। This is your host Akshaya Kapoor signing off. Please don't forget to like, share, comment and subscribe. Please comment कि ये स्टोरी आपको कैसी लगी। Thank you.